दोस्तों नमस्कार ये है मागदशन फॉर सिविल सर्विशेज मैं अनुराग शोधरी दोस्तों घटना चक्र जीयस पॉइंटर सामाने अध्यान के महत्तुपूर्ण प्रश्णों के अध्यायवार तथ्यात्मक संकलन के अंतरगत इस वीडियो में प्रस्तुत है आगामी परिक्षाओं के सामाने ज्यान और सामाने अध्यान के लिए उप्योगी सामाने विज्ञान यानि जनरल साइन्स खंड के अंतरगत भौतिक विज्ञान के महत्तुपूर्ण प्रश्णों का भाग तीन इसमें हम विद्दु धारा और चालकता से संबंधित तो उत्तर है 5 रुपए दोस्तों एक यूनिट बिजली जो है 1000 वाट के बराबर होती है और यदि 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे चलता है तो 5 रुपए प्रत यूनिट के दर से विद्दुत खर्च 5 रुपए होगा अगला प्रशन है दोस्तों 100 वाट बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का कर्च कितना होगा तो उत्तर है एक यूनिट यानि एक एक इकाई बिजली खर्च होगी यदि 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे जलता है तो अगला प्रश्ण है दोस्तों एक किलो वाट घंटा का मान कितना होता है तो उत्तर है 3.6 x 10 to the power 6 जूल ये एक किलो वाट घंटा का मान होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों 100 वाट के एक बल्ब को 4 घंटे तक switch آन रखा जाता है तो प्रियुक्त विद्दुत उर्जा की इकाईयां कितनी होंगी तो दसमलों 4 यूनिट विद्दुत उर्जा खर्च होगा ये जुदि 100 वाट के एक बल्ब को 4 घंटे तक switch आन रखा जात अगला प्रश्ण है बिजली की खपत का बिल आधारित होता है किस पर तो उत्तर है किलो वाट प्रति घंटा यानि वाटेज के मापन पर बिजली की खपत का बिल आधारित होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों यदि 60 वाट का बल्ब प्रति दिन 5 घंटे प्रयोग किया जाए तो 30 दिन में कितनी विजली खर्च होगी तो आप इसको 60 x 5 x 30 कर लेंगे तो ये 9000 वाट हो जाएगा तो कुल मिलाकर 9 यूनिट विजली खर्च होगी यदि 60 वाट का बल्ब प्रति दिन 5 घंटे प्रयोग मिलाय जाए तो 30 दिन में कुल 9 यूनिट विजली खर्च होगी अगला प्रश्ण है दोस्तों एक मकान में 2 बल्ब लगे हैं उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकास देता है तो सही कथन क्या है सही कथन होगा कि कम प्रकास वाले बल्ब में प्रति रोध अधिक है दोस्तों यदि एक मकान में 2 बल्ब लगे हैं उनमें से एक बल्ब दूसरे से अधिक प्रकास देता है तो आप ये अस्पष्ट कर लें कि कम प्रकास वाले बल्ब में रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध अधिक है अगला प्रशन है दो एक जैसे बल्ब को जोड़ने पर अधिक रोशनी मिलेगी अगला प्रशन है दोस्तों 220 बोल्ट जनरेटर के एक बल्ब जुड़ा हुआ है धारा दस्मलो 5 एंपियर है तो बल्ब की शक्ति कितनी है तो उत्तर है 110 वाट बल्ब की शक्ति है अगला प्रश्ण है दोस्तों दो समनांतर प्रतिरोध वाले सरकिट का कुल प्रतिरोध एक दस्मलो चार सुन्न तीन किलो ओम है यदि एक प्रतिरोधक कमान 2.0 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोधक कमान कितना होगा तो उत्तर है चार दस्मलो सात सुन्न किलो ओम होगा दूस प्रतिरोधक कमान अगला प्रशन है दोस्तों विद्दुत विभाव के संदर्व में सही कथन क्या है तो विद्दुत विभाव एक अधिश रासी है याद रखेगा रासियां दो प्रकार की होती है जो भौतिक राशियां सदिस और अधिस इसमें विद्दुत बिभव, इसमें केवल परिमाड होता है, देशा नहीं होती है, इसलिए ये एक अधिशरासी है अगला प्रश्न है विद्दुत चुम्ब की प्रेरण पर आधारित यूग तिक्या है ये वास्तों में क्या होता है, तो डाइनमो अगर जो वैज्ञानिक तोर पर देखें, तो ये उर्जा का परिवर्तक होता है और डाइनमो दोस्तों यांत्रिक उर्जा को विद्दुत उर्जा में परिवर्तित करता है डाइनमो परिवर्थित करता है किसको तो डाइनमो एक यंत्र है ये यांत्रिक उर्जा को विद्धुत उर्जा में परिवर्थित करने का कार्य करता है अगला प्रश्ण है दोस्तों टर्बाइन और डाइनमो से बिजली प्राप्त करने में विद्दुत उर्जा में परिवर्तित करते हैं किसको होता है तो जब बैदुति कुर्जा गत में परिवर्तित होती है तो उश्मा की कोई हानी नहीं होती है अगला प्रेश्ण है दोस्तों विद्दुत उर्जा को यांत्री कुर्जा में बदलने वाली योक्ति क्या है तो ये है विद्दुत मोटर दोस्तों विद्दुत मोटर जो है ये विद्धू तूर्जा को यांत्री कुर्जा में बदलता है अगला प्रेश्ण है ऐसा उपकरण जो रासायनी कुर्जा को विद्धू तूर्जा में परिवर्तित कर दे वो क्या कहलाता है तो ये है बैटरी आप जान लीजे ऐसा उपकरण जो रासाइनी कुर्जा को विद्धुत उर्जा में परिवर्तित करता है उसे बैटरी या सिल्क हा जाता है अगला प्रशन है कम बोल्टेज पर कारे करने पर विद्धुत मोटर प्रायह जल जाते हैं इसका कारण क्या है तो इसका कारण ये है कि वे अधिक विद्धुत धारा खीसते हैं जो बोल्टेज के प्रतिलो मानुपाती होती है इसलिए कम बोल्टेज पर कारे करने पर विद् थिरांग है अगला प्रेश्ण है मोटर कार बैटरी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए यहाँ पर चार कथन दिये गए हैं इनमें से आपको बताना है कि कौन से कथन सही हैं बोल्टता सामानतया 12 बोल्ट होती है प्रियुक्त विद्धु तप घट्य हा कथन एक और चार आपके सही है कि बोल्टता सामानतया 12 बोल्ट होती है और धारिता को एंपियर घंटा में व्यक्त किया जाता है अगला प्रेश्ण है दोस्तों वह धातु जो रोश्नी के बलवो में फिलामेंट के रूप में प्रियुक्त होती है तो इसको टंगश्टन कह अगला प्रेश्ण है यान ICD यानि निकिल कैडमियम बैटरी का प्रियोग होता है किसमें तो उत्तर है कैलकुलेटर, ट्रांजिस्टर और कार्डलेस इलेक्टरानिक उपकरण में निकिल कैडमियम बैटरी का प्रियोग होता है अगला प्रेश्ण है बिजली के बल्व का त इसका कारण क्या है देखिए फिलामेंट का तार एक समान नहीं होता बल्व पूर्ण रूप से निर्वातित नहीं किया जा सकता और फिलामेंट के सहायक तार उच्च ताप पर पिखल जाते हैं तो इन कथनों में सही कथन क्या है कि एक साधारन बिजली के बल्व का क्या चाक्रित अलप जीवन होता है क्योंकि इस संबन्द में ये तीनों ही कथन आपके सही है अगला प्रेश्न है दोस्तों जलते हुए विद्दुत बल्व के तन्तु का ताप समानते है कितना होता है तो ये 2000 डिग्री से 2500 डिग्री सेल्सियस होता है एक जलते हुए विद ये आवेश को पिर्थवी तक भेज देते हैं तो याद रखेगा तडित चालक या जो मकानों को सुरक्षा के लिए तडित चालक की अंतरा लगाये जाते हैं ये इमारतों को नश्ट होने से बचाते हैं क्योंकि ये अत्रिक्त आवेश को पिर्थवी तक भेज देते हैं तो इसमें कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन का सही असपश्टी करण है अगला प्रश्न है तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को किस से जोड़ना चाहिए तो उत्तर है आधार यानी अर्थ सीरे से जोड़ना चाहिए थ्रे पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को अगला प्रश्ण है दोस्तों विद्दुत उपकाड़ों में अर्थ का उपयोग क्या होता है तो विद्दुत उपकाड़ों में अर्थ का उपयोग सुरक्षा के लिए किया जाता है अगला प्रश्ण है आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तूओं के बीच बिद्दुधारा नहीं प्रभावित होती है यदिवे हो समान विभावपर तो याद रखेगा आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तूओं के बीच विद्दुधारा प्रवाहित नहीं होगी यदिवे समान विभाव पर हो तो अगला प्रशन है दोस्तों सरवाधिक विद्दुध चालकता वाला तत्व कौन सा है तो ये है चांदी चांदी की विद्दुध चालकता सरवाधिक है अगला प्रशन है दोस्तों माईका, तांबा, स्वाड़ा और चांदी में से विद्दुध का सरवत्तम चालक कौन सा है तो चांदी दोस्तों विद्दुध का सरवत्तम चालक है अगला प्रश्ण है मेंज विद्दुत प्रदाय में फ्यूज का प्रयोग एक सुरक्षा युक्ति के रूप में होता है मेंज में और फ्यूज के विशे में सही कथन क्या है तो फ्यूज दोस्तों इसका गलनांक जो है निम्न होना आवस्यक है और विद्दुत फ्यूज ये विद्दुत धारा के उश्मी प्रभाव पर काम करता है अगला प्रश्न है फ्यूज का सिध्धान्त क्या है तो विद्दुत का उस्मी प्रभाव और फ्यूज की रूप में कम गलनांक वाले तारों का प्रियोग किया जाता है कि यदि जब विद्दुत परिपत में अधिक धारा प्रवाहित हो और विद्दुत फ्यूज से होकर ये धारा प्रवाहित होती है तो वो गल कर तूट जाते हैं जिसे बिजली के उपकरनड सुरक्षित रहते हैं और जलने से बच जाते हैं अधिक विद्धु धारा के प्रवाह पर अगला प्रश्ण है फ्योज में प्रियूग्त होने वाले तार की विशेश्टा क्या होती है तो ये उच्च प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक या कम गलनांक के तार होते हैं अगला प्रश्न है घर में सुरक्षित विद्दू सप्लाई के लिए उप्योग में लाने वाली फ्योजतार जिस धातु की बनी होती है उसकी विशेश्ता क्या है तो उसका गलनांग कम होता है और प्रतिरोधकता अधिक होती है अगला प्रश्न है दोस्तों हैलोजन लैंप का तन्तु होता है किसका तो टंगस्टन और सोडियम की मिश्र धातु का बना होता है हैलोजन लैंप का तन्तु अगला प्रश्ण कथन कारण से संबंधित है कथन है एक धात उतार का ताप क्रम बढ़ जाता है जब उसके वीच से विद्धुधारा प्रवाहित होती है कारण है कि धात उड़ों के पारस्परिक संगटन से उसमा उर्जा का मोचन होता है तो यहाँ पर देखिए कथन तो सही है लेकिन कारण गलत है तो ए सही परंतु आर गलत है अगला प्रश्ण है घरेलु विद्धुतार अस्थापन मोलता है किस क्रम में संयों जित किया जाता है तो याद रखिएगा ये समनांतर क्रम में संबंधित किया जाता है घरेलू विद्धुतार अगला प्रेशन है दोस्तों घरेलू विद्धुत सप्लाई के दोरान काले रंग का आवराण युक्तार कौन सा होता है तो घरेलू विद्धुत सप्लाई में काले रंग का आवराण युक्तार ये neutral यानी उदासी इंतार होता है अगला प्रश्न मानो शरीर शुस्क के विद्दुत प्रतिरोध के परिमार की कोट कितनी होती है तो ये 10 to the power 4 ohm होती है मानो शरीर के विद्दुत प्रतिरोध के परिमार की कोट अगला प्रश्ण है सामान ने ट्यूब लाइट में होती है तो आरगन के साथ मरकरी वास्प या मरकरी वेपर सामान ने ट्यूब लाइट में भरी होती है अगला प्रश्ण है दूस्तों हमारे घरों में CFL बल्ब प्रियोग होता है CFL का पूर्ण रूप क्या है तो ये है compact fluorescent lamp याद रखिएगा CFL का पूर्ण रूप compact fluorescent lamp है अगला प्रश्ण कथन और कारण से संबंधित है कथन है light emitting diode यानि LED lamp compact fluorescent lamp की तुलना में अधिक लंबी सेवा आवधि परदान करते है कारण है कि या LED lamp compact fluorescent lamp की तुलना में अधिक और जा दक्ष होते है तो इसका सही उत्तर ये हो जाएगा कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही ब्याक्या करता है अगला प्रशन है दोस्तों कारणिक प्रकास उत्सरजी डायोड यानि आरगेनिक light emitting डायोड OLED का उप्योग बहुत से साधनों में अंकी प्रदर्ष यानि digital display सरजित करने के लिए किया जाता है और द्रव crystal प्रदर्ष या LCD के तुलना में OLED प्रदर्ष किस प्रकार से लावकारी होते हैं देखिए OLED प्रदर्ष नम में प्लास्टिक अवस्तरों पर समविरचित किये जा सकते हैं ओया LCD के उप्रियोग से वस्त्र में अंतय स्थापित उपर लेकनी प्रदर्ष बनाए जा सकते हैं और ओया लेडी के प्रियोग से पारदर्षी प्रदर्ष संभो है इसमें आपको बताना है कि कौन से कथन सही है तो ये तीनों ही कथन आपके सही है अगला प्रश्ण है दोस्तों प्रकाच उस सर्जक डायोट के कारे करने का सिध्धान्थ है वो क्या है तो ये है वैदुत संदीप्ति दोस्तों प्रकाच उस सर्जक डायोट का जो सिध्धान्थ है वो वैदुत संदीप्ति के सिध्धान्थ पर कारे करता है अगला प्रश्ण है सड़क प्रकास ब्यवस्था के संदर में सोडियम बतियां LED बतियों से भिन होती है इसका कारण क्या है तो सोडियम बतियां प्रकास को 360 डिगरी में उत्पन करती है किन्तु ये LED बतियों में ऐसा नहीं होता है सड़क की बत्तियों के रूप में LED बत्तियों के तुलना में सोडियम बत्तियों के उपयोगिता अवधिकम होती है सोडियम बत्ति के द्रिश से प्रकास का स्प्रेक्ट्रम लगभग एक वाड़ी होता है जबकि LED बत्तियां सड़क प्रकास विवस्था में शार्थक वांड सुविधा यानि कलर एडवेंटेज प्रधान करती है अगला प्रेशन है दोस्तों फ्लोरोसेंट ट्यूब या प्रतिदीप्त बल्ब में भरी जाती है क्या तो मरकरी और नियान या आरगन गैसें दोस्तों फ्लोरोसेंट ट्यूब में भरी जाती है अगला प्रेशन है एक बिजली के बल्ब की अपेक्छा एक फ्लोरोसेंट ट्यूब को अधिमान यानि प्रिफर्ड किया जाता है इसका कारण क्या है तो उत्तर है फ्लोरोसेंट ट्यूब बिजली के बल्ब की अपेक्छा वैद्धत उर्जा का प्रकास उर्जा में परिवर्तन अधिक मात्रा में करती है क्योंकि फ्लोरोसेंट ट्यूब में वैद्धत उर्जा उसमी उर्जा के रूप में बहुत कम नुकस होता है अगला प्रश्न है स्वेत प्रकास को नली में पैदा करते हैं कैसे तो मरकरी अड़ों को दोलित करके नली में श्वेत प्रकास पैदा करते हैं अगला प्रश्न है दोस्तों विद्ध बल्व के अंदर कौन सी गैस भरी होती है तो याद रखेगा नाइट्रोजन और आ जो कुंडली दोस्तों लाइन की बोल्ट दा बढ़ाती है अगला प्रश्ण है यहाँ पर देखिए तीन कथन है इसमें से बताना है कौन से कथन सही है प्रकास उत्पन करने के लिए CFL पारावास्प और संधीपक का प्रयोग करता है जबकि LED लैंप अर्ध चालक पदार्थों का प्रयोग करता है सही है CFL की ओसा तावध ही LED लैंप से बहुत अधिक होती है यह सही नहीं है और LED लैंप की तुलना में CFL कम उर्जा सक्षम है तो सही है दोस्तों इन तीन कथनों में एक और तीन कथना आपके सही है अगला प्रश्ण है एक तार में बहती विद्दु धारा और विभुवांतर प्रतेक को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो विद्दु शक्त कितनी हो जाएगी सभी एक दो के अनुपात में है अगर पतले तार का प्रतिरोध 10 ओम है तो मोटे तार का प्रतिरोध कितना होगा तो उत्तर है 10 ओम ही होगा मोटे तार का भी अगला प्रशन है समान प्रकार की बूदे V बोल्ट तक आवेशित की गई है यदि N बूंदे मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती हैं तो इस बूंद का विभव कितना होगा तो N to the power 2 by 3 V होगा इस बड़ी बूंद का विभव अगला प्रेशन दोस्तों कथन और कारण से संबंधित है कथन है कि परिमाडित्र परिरामित्र का प्रियोग बोल्टता को उचेयन और अपचेयन के लिए किया जाता है और कारण है कि परिमाडित्र ऐसी युकति है जिसका प्रियोग निर्दिष्ट धारा यानि दिष्ट धा परिपत में किया जा सकता है तो यहां पर देखिए A सही लेकिनार गलत है अगला प्रशन है दोस्तों समान प्रकार की बूदे V बोल्ट तक आवेशित की गई है यदि यन बूदे मिलकर एक बड़ी बूद बनती है तो इस बूद का विभो कितना होगा तो यह होगा N to the power 2 by 3 into V अगला प्रशन है ट्रांसफार्मर प्रियूग तो होते हैं किस लिए तो उत्तर है AC बोल्ट यानि प्रत्यावर्ति धारा को उपचयन या अपचयन करने के लिए ट्रांसफार्मर प्रियूग तो होते हैं ट्रांसफार्मर का प्रियूग होता है किस लिए तो आप जान लिजे दूस्तों प्रत्यावर्ति धारा बिभाव को उच्चाई या अपचाई करने के लिए ट्रांसफार्मर का प्रियूग किया जाता है अगला प्रशन है कि AC जनितर और DC जनितर में मोल भोत अंतर क्या है तो AC जनितर में सरपी वले होते हैं जबकि DC जनितर में दिक परिवर्तन या कम्यूटेटर होता है मोबाइल चार्जर क्या है तो ये एक अब चाई ट्रांसफर होता है अगला प्रेशन है दोस्तों कुछ युक्तियां एवं संबंधित विद्दुस से यांतरिक उर्जा में परिवर्तन करता है डीजल इंजन जो है प्रकास से विद्दुस सही नहीं है सोलर सेल रासायनिक से यांतरिक सही नहीं है तो इसमें इसे केवल एक और दो आपके सही है अगला प्रश्ण है प्रत्यावर्ति धारा उप्यूक्त नहीं है किसलिए तो श्टोरेज बैटरी को चार्ज करने के लिए प्रत्यावर्ति धारा उप्यूक्त नहीं है प्रत्यावर्ति धारा को दिश्ट धारा में परिवर्तित करने वाली यूक्त कौन सी है तो याद रखिएगा AC को DC धारा में परिवर्थित करने वाला जो डिवाइस है उसको rectifier कहते हैं अगला प्रेश्ण दूस्तों कथन और कारण से संबंधित है कथन है भारत में विद्दूत वितरन कमपनिया विद्दूत खपत की गड़ना किलोवाट घंटे में करती है कारण है कि भारत में विद्दूत पढ़ाली 60 हर्ज आबरित्ति पर काम करती है तो यह सही है आर गलत है क्योंकि भारत में विद्दूत पढ़ाली 50 हर्ज आबरित्ति पर कारे करती है अगला प्रेशन है दोस्तों विद्दुत खपत को बढ़ते क्रम में कौन प्रदर्शित कर रहा है तो देखे सबसे कम पंखा उससे ज़्यादे टेली वीजन फिर विद्दुत प्रेस और सबसे अधिक इलेक्ट्रिक केतली ये विद्दुत खपत को बढ़ते क्रम में प्रद अध्याय से संबंधित महत्यपूर्ण प्रश्णों को देख लेते हैं देखे अतिचालक का लक्षण क्या है तो सुन्य पारगम्यता दोस्तों सुन्य पारगम्यता अतिचालक का लक्षण है अगला प्रश्ण है वह तापमान जिस पर अतिचालक ता अर्थिक महत्यों की हो सकती है जिससे लाखो रुपय की बचत हो तो ये सामाने तापमान दोस्तु सामान नितापमान पर अतिचालक ता आर्थिक महत्तो की हो सकती है और लाखो रुपय की बचत हो सकती है यदि ये सामान नितापमान पर संभव हो पाए तो अगला प्रश्ण है दोस्तों किसी अतिचालक द्वारा प्राप्त अधिक्तम ताप मान क्या है तो ये है लगभग 288 Kelvin या 15 degrees centigrade ये वर्स 2020 में निर्मित है अगला प्रश्ण है नव अविस्कृत उच्च ताप अतिचालक क्या है तो ये है ceramic oxide अगला प्रश्ण है दोस्तों अर्धचालक की चालकता यानि सुन्य डिग्री Kelvin ताप पर कितनी होती है तो किसी अर्धचालक की चालकता सुन्य डिग्री Kelvin ताप पर सुन्य होती है अगला प्रश्ण है एक अर्धचालक या सेमी कंड़क्टर में विद्दू चालन होता है किस से तो इलेक्टरांस और होल्स दोनों के द्वारा अगला प्रश्ण किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर क्या होता है तो दोस्तों किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर घटता है याद रखेगा अगला प्रश्ण है निकट अतीत में हिक्स बोसान कण के अस्तित्यों के संसूचन के लिए किये गए प्रयत्न लगातार समाचारों में रहे हैं इस खोज के या इस कण की खोज का महत्तो क्या है उत्तर है ये हमें ये समझने में मदद करेगा कि मूल कडों में संगहती क्यों होती है अगला प्रश्ण है परम सुन्यताप मान पर अर्धचालकों में बिद्दुत प्रतिरोध हो जाता है कितना तो उत्तर है संपूर यानी अनन्त दोस्तों, 0 degree Kelvin या 0 Kelvin जो होता है परम सुन्यताब इस पर अर्धचालकों में बिद्दुत प्रतिरोध सुन्ने हो जाता है, अनन्द हो जाता है अगला प्रशन है तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइडर, चांदी से अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में परियोग होती है क्या तो दोस्तों, अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में जर्मेनियम का परियोग किया जाता है अगला प्रश्ण है आर्सेनिक, जर्मेनियम, आस्मियम और रेडियम में से ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग क्या है तो ये है जर्मेनियम जो की एक महत्वपूर्ण अर्धचालक है ट्रंजिस्टर बनाने के लिए सरवाधिक प्रियुक्त पदार्थ कौन सा है तो ये सिलिकान है और देखिए कथन और कारण से संबंधित है अगला प्रेश्ण कथन है तडित चालकों को बनाने में लोहे की छडों की अपेक्छा ताबे की छडों को वरीता दी जाती है इसका कारण है कि लोहे की तुलना में ताबा विद्दुत का अधिक सुचालक है और वाई मंडली परिष्थितियों में सरलता से आकसी कृत नहीं होता है तो इसमें A और R दोनों सही है और R A की सही व्याख्या करता है अगला प्रेश्ण है दोस्तों तडित यानि विजली चमकना से ब्रिक्ष में आग भी लग सकती है इसका कारण क्या है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है क्या विद्दुत उर्जा दोस्तों तडित या विजली चमकने से ब्रिक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में विद्धुत उर्जा होती है अर्धचालक कौन है तो सिलिकान और जर्मेनियम दोस्तों ये अर्धचालकों के उधारण है अगला प्रिश्ण है भारत सरकार ने जहामा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि उसमें ऐसी धात्व या ऐसा तत्व निकल सकते हैं जिसका प्रियोग ट्रांजिस्टरों में होता है वो तत्व कौन सा है तो वो जर्मेनियम है अगला प्रश्ण है एल्यूमिनियम, सिलिकान, चादी और सीसा में से वहतत्तु जो अर्धचालक है तो उत्तर है सिलिकान दोस्तों सिलिकान महत्वण अर्धचालक है तो आप जान लीजे दोस्तों ये था आज का वीडियो घटना चक्र जीयस पॉइंटर महत्वण प्रश्णों के अध्यावार, तथ्यात्मक संकलन के अंतरगत, भवतिक विज्ञान के महत्वण प्रश्णों का भागतिन इसमें हम बिद्दुध धारा और चालकता से संबंधित महत्वण प्रश्णों को पढ़ा आपने जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए तयारिक द्रिष्णी से और रिवीजन के लिए बहुत ही उप्योगी हैं, आप इनको तयार कर लिजेगा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल मार्ग दोशन फॉर सिविल सर्विसेज को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार